अन्य प्राशन संसकार आरंब होता है जहां मारूती को देव गुरू ब्रिहस्पती स्वयम मारूती के मुख में भोजन का पहला कोर रखते हैं किन्तु मारूती देखते ही देखते भंडार का सारा भोजन खाकर समात कर देते हैं अंजना को चिन्तित देख मारूती मा से खुशुदा त्रिप्थ होने की बात करते हैं अब आगे क्या करूं मैं मेरी शुदा तो शांती नहीं हो रही है कुछ तो खाना होगा पर क्या खाऊं रहसोई में जाकर देखता हूँ वहाँ अवश्य कुछ मिल जाएगा कहा ढूंदू यहाँ देखो यहाँ भी कुछ नहीं है इसमें भी कुछ नहीं है यह भी रिक्त है अरे यह सब तो रिक्त है अब मारूती क्या खाएगा इनमें कुछ तो होगा इसलिए उपर बान के रखे हुए है क्या करूं यहाँ तो कुछ भी नहीं है यहाँ तो क्या जहाँ नहीं है यहाँ तो कुछ नहीं है जाँ जाएगागा यहाँ धदाएगा यहाँ तो यहाँ उपर टो अरे ये तो शक्रा है और ये तो कच्ची दाल है और ये कच्चे चावल अब मैं इन्हें कैसे पकाऊं कच्चे ही खा लेता हूँ शुदा ही तो शान करनी है अरे ये तो समाप्त हो गए अब मारूती क्या खाएगा नारायन नारायन प्रणाम देवर्शी अब और ये सेब आप ये सेब मारूती के लिए लाए है हाँ मारूती ये सारे सेब मैं तुम्हारे लिए ही लाया हूँ नारायन नारायन लो देवर्शी ये सेब तो बड़े रसीले और स्वादेश थे मारूती को और चाहिए किन्तु मेरे पास जितने सेब थे मैंने आपको दे दिये अब और फन नहीं है मेरे पास किन्तु मारूती की भूग तो अभी थक शांत हुई ही नहीं है और इसी कारण मा बहुत दुखी है मा का दुख तूर करने के लिए मारूती को अपनी शुदा कुशांत करना ही होगा ये तो बड़ी ही विकट समस्या है मेरे फल तो समापत हो चुके हैं किन्तु मैं तुमें एक ऐसा फल दिखा सकता हूँ जो विशाल तो है ही तुमारी शुदा को भी शांत कर देगा किन्तु किन्तु क्या देवर्शी किन्तु वो फल तुमें स्वैम तोड़ना पड़ेगा उससे स्वैम प्रयास करके पाना पड़ेगा प्रयास करना पड़ेगा करोगे अवश्यै शीग Vince दिखाएं दeवर्शी मारुती अवश्यै प्रयास करेगा आओ मैं दिखाता हूँ वो देख रहे हो ना वो महा फल आकाश फल अच्छा ये है आकाश फल कितना बड़ा है दिखाए दिया ना वो है आकाश फल इस महा फल को खाने से तुमारा उदर भर जाएगा और तुमारी शुदा भी शान्त हो जाएगी सत्य कह रहे हैं आप सत्य तो कह रहा हूँ किंतू पुना है ये किंतू और कितने किंतू देवर्शी किंतू बहुत दूर है वो आकाश फल शुन्ने की डाल पर लटका है युग सहिस्त्र योजन दूर तो क्या हुआ यदि अटूट इच्छा लगन और अदम्य साहस के साथ किसी भी लक्षे को पाने के लिए बढ़ा जाए तो वो लक्षे है अवश्य ही प्राप्त हो जाता है पर ध्यान रहे उस तक पहुँचने के मार्ग में अनेक बादाएं आएंगी परन्तू तुम्हें एक आग्र होकर अपने लक्षे तक पहुँचना है अपनी भूग जाकर खा लो आकाश फ़ल ये काथा महाबली हनुमत की रुजिकर लीला राम भगत की जै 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 रगुनन्दल्य राम जै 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 महाबली हनुमार यासूर में जो एहंकार दिवतर्प में हुआ वेकार नारत जी है चनकल्याणी गर्व भंग करने की ठानी एक बान से दो दो लक्षे कहा मारुती अब तूं क्या भक्षे मारुती को अब तक खेलने के लिए आ जाना चाहिए था हाँ कल अनप्राशन में उसने कहा था सभी प्राता यहीं मिलेंगे कुछ पी कहो किन्तु है अद्बुती है हमारा मित्र मारुती किन्तु कल कितना खाया था हाँ मारुती मारुती अरे मारुती अरे मारुती कहा जा रहे अरे मारूती, कहा जा रहे हो मारूती मैं आकाश फल खाने जा रहा हूँ आकाश फल? पल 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 अकाश फल ये कौन सा फल है? ना जाने कहा चला गया? पता नहीं पलक जपकते ही, ओजल हो गया इश्वरी जाने, वो किस फल की बात कर रहा था? अर्वरी मेर रहा ऑल रहारा वो किस बेकाश ये खज़ शाया पल जाने बारा, किस द她 काश बार गल सबस्काश फल आब पलtsåifferentड़ volont Sound पले लिए पार रहाँ एफ Ann ov पली के आपको नपक्स को अबस्काlt पुष्णीर, जाराफ पुष्णी मेजए अशवगा। खुरूलने करें? अफ, अप, अफ, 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 प्रणाम राजप्रोहिट जी, कल्यान भवा राजन वैसे तो सूरे ग्रहन के समय में की जाने वाली पूजा, हवन और दान के विशे में आपको सब कुछ ग्यात है और महारानी जी भी धर्म कर्म के कारे से पूर्णतया परिचित हैं फिर भी मैं अपता पुरोहिध धर्म निभाते हुए, ये आपको बताना चाहता हूँ, के आज सूरे ग्रहन है, जिसका सूतक काल कुछी समय में आरंभ हो जाएगा सूतक काल से ग्रहन के मोक्ष काल तक भोजन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस काल में खाद्य सामगरी दूशित हो जाती है आप उचित कह रहे हैं, हमने पहले से ही सब को सूचित कर दिया है ग्रहन के समय में की जाने वाली पूजा और हवन से सूरे को राहू से मिलने वाली पीड़ा अल्प हो जाती है इससे सूरे देव प्रसंद होकर सुख, सम्रिधी और आयू में पृद्धी करते हैं इसलिए ग्रहन के समय में यग्य और दान का विशेश महत्व है आप जैसा कहेंगे, हम ऐसा ही करेंगे पृद्धी आपका तुलादान होगा अर्थात आपके भार के समान भार का द्रव्य जनता में दान किया जाएगा तथा हर बार की भाती, वस्त्रदान एवं गौदान भी करना होगा अब अश्य राजपुरोहिच जी, ऐसा ही होगा एक राजा के लिए प्रजा सेवा भी, प्रभु सेवा के समान भी होते हैं राजपुरोहिच जी, हमने सारी व्यवस्ता कर दी है ये सब तो व्यवस्तेत रूप से हो जाएगा किन्तो मारुति का क्या करो, सोकर उठते ही उसे भोग लगेगी भोजन उसे दे नहीं सकती, अपनी भोग के समक्ष वो छोटा सा बालक सूर्य ग्रहन के बारे में क्या समझेगा आज तो वो जितना सोएगा उतना ही अच्छा है